हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। देखिए, आज का जो हमारा मेन वीडियो का टॉपिक है कि व्हाइट बोर्ड का सेटअप कैसे होता है, उसमें आगे जाने से पहले एक बार आप लोग थोड़ा सा ध्यान देना। अगर आप या आपके फैमिली मेम्बर्स में से कोई या फ्रेंड कोई भी प्रिपरेशन करना चाहता है unacademy के ऊपर आईआईटी JAM की, तो वहाँ पर क्या है, पाँच दिन के बाद वहाँ पर price hike होने वाली है। उसके सब्सक्रिप्शन के जो चार्जेस हैं उस पर पाँच दिन बाद पैसे बढ़ जाएंगे। तो चार्जेस इंक्रीज़ होने से पहले आप उसकी membership ले लीजिए ताकि आपको एक्स्ट्रा चार्जेस ना पे करने पड़े। लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर खुद को ENROLL कर लीजिए। उसी के बाद में unacademy पर ही आईआईटी JAM के लिए न्यू बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं 28 April से, वो जाकर आप उनमें खुद को ENROLL कर सकते हैं। लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बैचेस हैं आपका अचीवर्स हैं JAM के लिए और GAT-B के लिए बैचेस हैं Chemistry, Physics, Bio-Technology, Mathematics में, तो इनमें आप खुद को ENROLL कर सकते हैं। और अगर आपको चाहिए unacademy के सब्सक्रिप्शन के ऊपर डिस्काउंट, तो आपको यहाँ पर एक कोड नज़र आ रहा होगा, उस कोड को आप जैसे ही रेफरल कोड वाले सेक्शन में डालेंगे आपको 10% की छूट मिल जाएगी। और ज़्यादा कुछ आपको डिस्काउंट चाहिए तो मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, डिटेल्स नीचे डिस्क्रिप्शन में भी है, चैनल के डिस्क्रिप्शन में भी है। चलिए अब वीडियो में आगे चलते हैं कि जो आज का आज का हमारा टॉपिक है वो ये है कि हम अपने घर से बैठकर व्हाइट बोर्ड का सेटअप करके लेक्चर वीडियोस कैसे बना सकते हैं, क्योंकि अभी कोविड की सिचुएशन की वजह से बहुत ज़्यादा लोगों की हालत ख़राब है और लॉकडाउन कई स्टेट्स में लग चुका है, तो घर से ही क्लासेस चल रही हैं, स्कूल कॉलेजेस का तो पता नहीं सबसे लास्ट में ही खुलेंगे। तो आप लोग अगर सर्च कर रहे होंगे कि कैसे करना है ये सब, तो don't worry, मैं आपको आज बता देता हूँ कैसे करना है। बहुत सिंपल सी चीज़ें हैं, इनमें से बहुत सारी चीज़ें आपके पास में होंगी। तो रिक्वायरमेंट्स में देखते हैं सबसे पहले क्या क्या है, किस किस चीज़ की आपको ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले आपको चाहिए एक व्हाइट बोर्ड जो मैंने यहाँ पर लगाया हुआ है। आ, इसका साइज़ होगा four by two point five feet में, तो आप बड़ा भी ले सकते हैं, अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से ले सकते हैं। उसके बाद में व्हाइट बोर्ड आसानी से मिल जाएगा आपको। स्मार्टफोन आप एंड्रॉयड भी यूज़ कर सकते हैं और आईफोन भी यूज़ कर सकते हैं। मैं अभी जो ये वीडियो शूट कर रहा हूँ ये एंड्रॉयड है और अभी जो है आना बंद हो गया शायद, ये फ़ोन रियलमी का है। और इसमें अक्सर मैं आपको पूरा एक चीज़ और बता दूँ, ये जो हमारा पूरा सेटअप है, आपको अगर कोई दिक्कत आ रही है, किसी भी तरह की प्रॉब्लम अगर आ रही है आपको लेक्चर वीडियो शूट करने में, तो हमारा पूरा एक कोर्स है कि लेक्चर वीडियोस कैसे शूट करने हैं, कैसे एडिट करने हैं, वो आप ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो उसके लिए आप मुझसे कांटेक्ट कर लीजिए। तो व्हाइट बोर्ड हो गया, स्मार्टफोन हो गया, मेरे पास रियलमी का है, आपके पास कोई भी हो आप वो यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास जो स्मार्टफोन है मैं उसका फ्रंट कैमरा यूज़ करता हूँ। फ्रंट कैमरे से मेरी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी आती है, तो मैं फ्रंट कैमरे से अपने लेक्चर वीडियो शूट कर रहा हूँ। ये जो भी वीडियो बन रहा है ये भी फ्रंट कैमरे से ही है, तो क्वालिटी सही है, बोर्ड के ऊपर रिफ्लेक्शन वगैरह भी नहीं है, बहुत हल्का फुल्का है जहाँ भी है। और ये वीडियो मैं नाइट में शूट कर रहा हूँ, तो ये सारा लाइटिंग का खेल है। लाइटिंग के बारे में मैं भी अभी आपको बताऊँगा आगे, तो अभी देखना वीडियो को। उसके बाद में स्मार्टफोन के बाद में आपको चाहिए ट्राईपोड। ट्राईपोड देखिए, ट्राईपोड जो है ज़रूरी नहीं आपके पास ट्राईपोड हो, आप किसी भी चीज़ पे अपने स्मार्टफोन को सेट कर लीजिए, बस आपका फ़ोन स्टेबल होना चाहिए, हिलना डुलना नहीं चाहिए। ठीक है, तो ट्राईपोड अगर आप लेना चाहते हैं तो आपको मार्केट में 800 से लेकर हज़ार रुपये तक का मिल जाएगा अच्छा ट्राईपोड, आपका फ़ोन को अच्छे से वो हैंडल कर लेगा। उसके बाद में आपको ज़रूरत पड़ेगी माइक की। देखिए माइक मस्ट है, अच्छा माइक। अच्छे माइक की मैं किस इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि audio is equal to audience. अगर आपके आपके वीडियोस में ऑडियो अच्छी नहीं होगी तो आपके पास में ऑडियंस नहीं रुकेगा। तो आपके वीडियो का जो ऑडियो है वो बहुत ज़्यादा अच्छा होना चाहिए। तो माइक के लिए मैं आपको बताऊं, आप यूज़ कीजिए बोया का एम वन प्रो। देखिए जो पहला वाला वर्जन था एम वन जो नॉन प्रो वर्जन था, वो क्या होने लगा है कि अमेज़ोन के ऊपर, फ्लिपकार्ट के ऊपर वो लोकल आने लगा है, तो उसको परचेज़ मत करना। ये एम वन प्रो वर्जन जो है इसका माइक का वो यूज़ करना। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाकर आप परचेज़ कर सकते हैं, ट्राईपोड का भी, माइक का भी। उसके बाद में आप आपको ज़रूरत पड़ेगी लाइटिंग सेटअप की, कि लाइटिंग सेटअप आपका कैसा होना चाहिए ताकि आप नाइट में वीडियो शूट कर सकें। नाइट में शूट करने का सबसे बड़ा जो है इसका बेनिफिट ये है कि एक तो बाहर का शोर नहीं आएगा, ट्रैफिक नहीं है, और दिन में बच्चे भी परेशान करते रहते हैं, काफ़ी सारी चीज़ें हैं। तो नाइट में शूट करना मुझे ज़्यादा बेहतर लगता है, तो ये वीडियो भी मैं नाइट में शूट कर रहा हूँ। तो लाइटिंग के लिए आपको क्या करना है, देखिए ये ये वाला कंसेप्ट छोड़ दीजिए कि 45 डिग्री इधर लगा दीजिए एक लाइट, 45 डिग्री पे इधर लगा दीजिए एक लाइट, और एक लाइट सामने लगा दीजिए, तो वहाँ पर बहुत झंझट है। मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह का लाइटिंग सेटअप है। ये जो मेरा रूम है बेसिकली इसमें कोई स्पेशल लाइट नहीं लगाई है मैंने, ये मेरा रूम अभी बन के तैयार नहीं हुआ था। इसकी जो सीलिंग है उसमें बहुत सारी लाइट्स लगे हुए हैं, तो वो मैं सारी लाइट्स जला देता हूँ। ऊपर की तरफ है वो लाइट्स सारे के सारे, तो बोर्ड के ऊपर डायरेक्ट रिफ्लेक्शन नहीं पड़ता और ऊपर से रोशनी आती है, सब कुछ क्लीन एंड क्लियर नज़र आता है। फेस के ऊपर भी अच्छी लाइट है, बोर्ड पे भी अच्छी लाइट है, ज़्यादा रिफ्लेक्शन भी नहीं है, लिखा हुआ भी सब कुछ नज़र आ रहा है। तो ये सबसे अच्छा मुझे लगा, मतलब ये कोइंसिडेंस ही था कि लाइट एकदम अच्छे से मेरी मैनेज हो गई। उसके बाद में आप इसको कर सकते हैं, ट्राई कर सकते हैं। उसके बाद में ऐप, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि अगर आप कैसे वीडियो शूट कर रहे हैं, मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि आपका फोकस आगे पीछे हो रहा होगा या एक्सपोजर कम ज़्यादा हो रहा होगा। देखिए मैं आपको थोड़ा सा एक बार पहले दिखा दूं आपको क्या प्रॉब्लम्स फेस करने के लिए मिल रही होंगी। अगर आपने आपने कई बार देखा होगा तो आपने जैसे कि अब देखिएगा ब्राइटनेस कभी ज़्यादा हो जाएगी, कभी कम हो जाएगी, थोड़ी ऊपर नीचे ऊपर नीचे होती रहेगी ब्राइटनेस। ये ऐसे करूँगा मैं, कभी चेहरे पे ज़्यादा लाइट आ गई, कभी कम लाइट आ गई, तो ये एक प्रॉब्लम है लोगों की। दूसरी प्रॉब्लम क्या है, चलिए मैं इसको लॉक कर देता हूँ फिर से। दूसरी प्रॉब्लम क्या है लोगों की, वो दूसरी प्रॉब्लम अभी मैं ये वीडियो शूट हो रहा है इसमें कर नहीं सकता, लेकिन वो प्रॉब्लम ये है कभी तो फेस के ऊपर फोकस करेगा, कभी इसके ऊपर फोकस करेगा, ये जो वर्ड लिखे हुए अल्फ़ाबेट है ये ब्लर हो जाएंगे, कभी आपका फेस ब्लर हो जाएगा, तो वो आगे पीछे आगे पीछे उसको ऐसा करता रहेगा। तो उसके लिए क्या करना है, उसके लिए मैंने एक पूरा वीडियो बनाया हुआ है ओपन कैमरा के सेटिंग्स को लेकर। ओपन कैमरा एक ऐप है, उस ऐप से आप अपने लेक्चर शूट कीजिए और उसके ऊपर पूरा एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया हुआ है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। या डायरेक्ट सर्च भी करेंगे आप open camera settings for lecture videos तो आपका सर्च लिस्ट में आ जाएगा, वहाँ से जाकर उस वीडियो को देखिए, बहुत ईजी लैंग्वेज में सब कुछ बताया है। तो ऐप आपको यूज़ करनी आ जाएगी पूरी अच्छे तरीके से। उसके बाद में देखिए अभी तक सारी चीज़ें क्या चल रही थी, अगर आप टीचर हैं वाइट बोर्ड आपके पास में होगा, स्मार्टफोन, स्मार्टफोन सबके पास में होता है। हाँ, आपको एक ट्राइपॉड परचेज करना पड़ सकता है और एक माइक परचेज करना पड़ सकता है। ये ऐप है ओपन कैमरा, ये भी फ्री में अवेलेबल है। और अगर आप लोग अपना आईफोन पर शूट करते हैं तो उसके लिए भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है कि फ्री में आप कैसे कर सकते हैं। उस भी मेरे अपने चैनल पर जाकर उस वीडियो को ढूंढ लीजिए, मिल जाएगा आपको। मार्कर है 20-25 रुपये के आते हैं, ये सिंपल जो मार्कर है इनको यूज़ कीजिएगा। और एडिटिंग के लिए मैं यूज़ करता हूँ एंड्रॉयड में काइन मास्टर। काइन मास्टर मुझे बेस्ट लगता है, सारे ऑप्शन बहुत सिंपल सिंपल से सामने हैं। इसका वीडियो भी मैंने डेडिकेटेड बनाया हुआ है कि एडिटिंग कैसे करनी है और काइन मास्टर का जो प्रो वर्जन है उसको फ्री में आप कैसे यूज़ कर सकते हैं बिना कोई चार्जेस पे किए हुए। वरना ऐसा होता है ना, वीडियो में यहाँ कहीं ऊपर लिखा हुआ आता रहता है मेड बाई काइन मास्टर कुछ इस तरह से, तो वो भी नहीं आएगा आपका। तो ये सेटअप था लाइटिंग सेटअप। सामने मेरा फ़ोन लगा हुआ है, लाइटिंग मैंने आपको दिखा दी है, ये बोर्ड लगा हुआ है। सिर्फ आपको इतना करना रहेगा, रूम की सारी लाइट्स जलानी है, अपना ओपन कैमरा का जो ऐप है वो ऑन करना है, माइक कनेक्ट करना है। मैंने ये जो माइक लगाया हुआ है बोया एम वन प्रो का ही माइक है, ऑडियो क्वालिटी आपको पता चल रही है। माइक लगाया, फ़ोन सेट किया, लाइट्स ऑन किए, अपना ये लिया मार्कर और पढ़ाना शुरू कर दिया। तो बिल्कुल सिंपल सा सेटअप है, आप ये कर सकते हैं। और अगर आपको तब भी कोई प्रॉब्लम आ रही है तो हमारा कोर्स ज्वाइन कर लीजिए, छोटी सी फीस है, उसमें आपको सारी चीज़ें बहुत अच्छे से सिखा देंगे, चाहे जूम कॉल के ऊपर हो, जूम मीटिंग के ऊपर, वीडियो कॉल या नॉर्मल ऑडियो कॉल के ऊपर, जैसा भी आपको बेहतर लगेगा। उसके बाद में हमारे पास में एक और सेटअप है जिसका नाम है क्या, लाइट बोर्ड। लाइट बोर्ड एक थोड़ा सा एडवांस सेटअप है, वो डिजिटल बोर्ड से थोड़ा यूनिक लगता है और ज़्यादा, लेकिन कीमत में उससे बहुत ज़्यादा कम है। तो लाइट बोर्ड के वीडियोस अगर आपको देखने हैं तो मेरे चैनल पर जाइए और मेरे लेक्चर वीडियोस देखिए कितने यूनिक लगते हैं। अगर आपको लाइट बोर्ड का सेटअप करना है तो मुझसे कॉन्टैक्ट कीजिए, उसके लिए भी हम गाइडेंस प्रोवाइड करते हैं, पूरा सेटअप भी प्रोवाइड करते हैं, वो भी आपको आसानी से मिल जाएगा। चलिए आज के वीडियो में इतना ही। इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो एक बार लाइक कर देना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह के कॉन्टेंट के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.